हेलो दोस्तों स्वागत है आपका फ्रेंड स्टडी सर्किल चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे UP police jail warder fireman के रिजल्ट के बारे में। दोस्तों जैसा कि आंसर की आउट हो ही चुका है और सभी लोगों ने अपने आंसर की ओएमआर बुकलेट से मिला लिए हैं और एक्सपेक्टेड कट ऑफ का भी जो आंकड़ा था वो मैंने वीडियो के थ्रू बता दिया था कि इतने न्यूनतम यदि आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप रनिंग की तैयारी कर सकते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट भी किया है और आप वीडियो के जो प्लेलिस्ट है वहाँ से आप देख सकते हैं यदि आप जानना चाहते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जा सकता है। दोस्तों आपको पता ही है कि ये भर्ती बहुत ज़्यादा वैसे ही लेट हो चुकी है, चार साल लेट हो चुका है। तो इस वजह से अब जो रिज़ल्ट की बात करते हैं तो रिज़ल्ट जो है अगले महीने यानी कि ये महीना ख़त्म ख़त्म हो चुका है, साल भी ख़त्म हो चुका है और जनवरी लास्ट तक जो है इसके रिज़ल्ट आने के पूरे चांसेस हैं और 99 परसेंट चांसेस हैं कि जनवरी लास्ट तक इसका रिज़ल्ट आउट कर दिया जाएगा इसी वेबसाइट पे जो ये ऑफिशियल वेबसाइट है। जो उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड प्रोन्नति बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं जो राजकुमार विश्वकर्मा करके, तो वो ही बता चुके हैं जैसा कि बीस इक्कीस बाईस तारीख को ही न्यूज़ में अपडेट आया था कि ये जो रिज़ल्ट है जनवरी के लास्ट माह में अपडेट हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपके मार्क्स सही हैं और आप रनिंग कर रहे हैं तो बेहतर है, जो लोग नहीं कर रहे हैं और अनुमानित कट ऑफ के अंतर्गत आ रहे हैं उनके मार्क्स तो आप भी रनिंग कीजिए, क्योंकि यदि मान लीजिए आ सकता है आपका भी डाउन कट ऑफ बना तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो इस वजह से आप रनिंग कर सकते हैं। यदि बहुत कम मार्क्स हैं तो फिर आप अगले एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए, इसमें आपका यदि नहीं होता है तो। लेकिन दोस्तों ये बात ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि रिज़ल्ट आने के बाद आपको चांस बहुत कम मिलेगा, यानी कि फिजिकल तैयारी करने की जो चांस है वो कम मिलेगा। तो इस वजह से टाइम जो रहेगा, जैसे आपको पता होगा कि पिछली वैकेंसी में भी बहुत कम समय मिला था, तो इसमें भी ये मानकर चलिए कि मतलब 10 से 12 दिन या 15 दिन के अंतर्गत आपको रनिंग के लिए यानी फिजिकल के लिए बुला लिया जाएगा। तो इस वजह से अभी से आप रनिंग करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। और, और कोई बात हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं इससे रिलेटेड। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.